बेटा, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, पलस माईनस एजूकेशन पॉइंट, आज मैं आपको कुछ छोटी छोटी ट्रिक सिखाऊंगा, डिवाइड विदाउट डिवाइड, जी हाँ, डिवाइड विदाउट डिवाइड, ये कैसे पोसिबल है बेटा, देखुई ज़ तू से मल्टिप्लाइ करनी है, किस से मल्टिप्लाइ कर देनी है, तू से मल्टिप्लाइ करनी है, फिर आपने क्या करना है, एक नंबर के बाद डैसीमल लगा देना है, बस सिंपल, छोटी सी ट्रिक है बेटा, जो भी नंबर फाइड से डिवाइड होगा, तू से उपर वा बटा 1423 421 इसको बेंटा मैं 25 से डिवाइड करना किसेडिवाइड करना 25 से आपको जस्ट्सिंपल क्या करना है उपर वाले नमबर को 4 सेमेडिप्लाई करनी है किस से मेल्टिप्लाई करनी है 4 से मेटा 4 बन जा 4 4 2 जा 8 4, 4 जा 16, 1 कैरी 4, 3 जा 12 और 1, 13, 1 कैरी 4, 2 जा 8, 9 4, 4 जा 16, 1 कैरी 4, 4 जा 1 4 जा 4 जा 4 और 1, 5 बेटा decimal आपको लगाना है बेटा 2 के बाद 2 decimal place के बाद लगाना है सपोस करो मेरे पास एक ओर number है और मैं उसको बेटा 125 से डिवाइड कर रहा हूं, किस से डिवाइड कर रहा हूं 125, आपको जस्ट कुछ नहीं करना बेटा इसकी multiply 8 से करनी है किस से करनी है, 8 से बेटा 8 जा 8, 8 जा 16, 1 कैरी, 8, 4 जा 32 और 1, 33, 3 कैरी, 8, 3 जा 24 और 3, 27, 2 कैरी 8 जा 16, और 2 18, और बेटा decimal आपको लगाना है 3 प्लेस के बाद, right hand side से बात समझवाती है 5 से डिवाइड करना हो, तो 2 से multiply 25 से डिवाइड करना हो, तो 4 से multiply 125 से डिवाइड करना हो, तो 8 से multiply decimal, 5 वाले case में 1 के बाद 25 वाले case में 2 के बाद और 125 वाले case में 3 के बाद ठीक है बेटा आपके लिए मैं time to time छोटी होटी टिक लेके आता रहूँगा मेरे चैनल को जादे से लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए